हेलो गाइस तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है, इसमें देखा है an object moves along x axis such that its position varying with time t is given as x is equal to four t minus t का स्क्वायर यहाँ पे जो x है वो है meter में, t है वो सेकंड में है। The distance travel by the object from t is equal to zero to t is equal to three second is और यहाँ पे मैं गाइस चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो गाइस कई लोग सोचेंगे कि हम क्या करते हैं कि जो ये हमें x is equal to four t minus t square दे रखा है, इसमें हम t की वैल्यू सीधा थ्री पुट कर देते हैं और अपना आंसर निकाल लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे मैंने करके दिखा दिया है और जो हमारा x आ रहा है वो आ रहा है थ्री meter. लेकिन गाइस यहाँ पे हमें जो चीज़ ध्यान देने वाली है कि जो ये x is equal to three metre आया है, ये डिस्टेंस नहीं आया, ये हमारा आया डिस्प्लेसमेंट। ठीक है गाइस, क्योंकि जो पार्टिकल है ना उसकी इसी सेकंड के बीच में ज़ीरो से लेकर थ्री सेकंड के बीच में जो वेलोसिटी है वो ज़ीरो ही है। ठीक है, और अब हम उसी को फाइंड आउट करते हैं कि किस सेकंड पे जो पार्टिकल की वेलोसिटी है वो ज़ीरो ही है। तो उसको फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमें ये x equal to four t minus t square दे रखा है, इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो आप देख सकते हैं गाइस, मैंने यहाँ पे x को कर दिया है differentiate with respect to time. तो यहाँ पे x की जगह रख दिया फोर्टी माइनस टी स्क्वायर और उसको डिफ्रेंशिएट करके जो हमारी वैल्यू आ रही है वो आ रही है फोर माइनस टू टी। अब हमें पता करना है कि वेलोसिटी किस सेकंड पे जीरो हो रही है, तो मैं v की जगह रख दूंगा zero is equal to four minus two t और उसको सॉल्व करके जो t आ रहा है वो आ रहा है टू सेकेंड, यानी कि टू सेकेंड पे जो पार्टिकल की वेलोसिटी है वो जीरो होगी, उसके बाद उसकी वेलोसिटी क्या होगी, नेगेटिव, यानी कि पार्टिकल वापस जिस डायरेक्शन से आ रहा था उसी डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर देगा। तो इसीलिए जो हमारा यहाँ पे डिस्टेंस आएगा वो डिस्प्लेसमेंट से ज़्यादा आएगा। ठीक है गाइस, डिस्प्लेसमेंट से ज़्यादा आएगा। तो गाइस अब हम क्या करेंगे, अब हम डिस्टेंस फाइंड आउट करने के लिए हर सेकंड में देखेंगे पार्टिकल की पोजीशन को। ठीक है, तो पहले हम देखते हैं ज़ीरो सेकंड में, तो x की जगह x की जो हमें इक्वेशन दे रखी है क्वेश्चन है फोर्टी माइनस टी स्क्वायर, यहाँ पे जो t है उसमें हम ज़ीरो रखेंगे तो हमारे जो पहली पोजीशन आ रही है ज़ीरो सेकेंड में पार्टिकल ज़ीरो पे, यानी कि ओरिजिन पे है। फिर हमने वन सेकेंड पे देखते हैं तो टी की जगह जब वन रख दिया और उसको सॉल्व किया तो पार्टिकल की पोजीशन आ रही है थ्री meter, यानी कि एक सेकेंड में पार्टिकल तीन meter पे पहुंच गया। ठीक है, अब दूसरे सेकेंड में फाइंड आउट करते हैं तो टी की जगह टू रख देंगे तो जो हमारे एक्स की वैल्यू आ रही है वो आ रही है फोर meter, यानी कि पार्टिकल अब पहले था ज़ीरो सेकेंड पे ओरिजिन पे था, फिर वो पहुंच गया थ्री meter पे पहले सेकंड में, यहाँ पे जी meter है, फिर वो दूसरे सेकंड में पहुंचा फोर meter पे। ठीक है, अब देखते हैं कि तीसरे सेकंड में पार्टिकल की पोजीशन क्या है, तो क्या करेंगे टी की जगह रख देंगे थ्री और इसको सॉल्व करेंगे, जो पार्टिकल तीसरे सेकंड में वापस यहाँ पे आ चुका है थ्री meter पे। तो यानी कि जो पार्टिकल है उसने टोटल डिस्टेंस ट्रैवल किया है फाइव meter का, क्योंकि पहले पार्टिकल जीरो से लेके दो सेकंड तक फोर meter पे गया, फिर दो से तीन सेकंड के बीच में वो वापस थ्री पे आ गया। यानी कि पार्टिकल ने जो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल किया वो फाइव meter किया है। इसीलिए इस क्वेश्चन के लिए जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। और गाइस अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछेगा। Thank you guys.